शाम के तक्रीबन 6.15 हो चुके थे और मैं घर से निकल चुका था तो मैं जा कहा रहा था मुझे ये भी मालम नहीं था और मुझे जाना कहा था मुझे ये भी मालम नहीं था तो अभी सडक से मैं गुजर ही रहा था तो आगे मैं आपको बता दूँ कि मेरे सत क्या होता है तो आगे फिर बने ही हमारे सत यहनी कि बने रही है हमारे सत तो चलिए देखते हैं आगे क्या होता है और मैं कहां तक जा पाता हूं तो चल्य देखते हैं हाँ तो मेरे सामने एक पहाड नजर आपको आ रहा होगा जोकी एक मॉन्टैन की पीक आपको नजर आ रही होगी जोकी दूर काफी है मेरे यहां से जहां पर मैं खड़ा हूँ तो आगे मैं आपको बताऊँगा कि इस मॉन्टैन पर क्या है तो फिर बन रही है हां तो मुझे चलना पड़ रहा है अभी थोड़ा वेट केजिए थोड़ा सा थोड़ा मैं पास आ चुका हूँ इस पहाड के मॉन्टैन के अभी और थोड़ा नजदिक जाते हैं तो चलिए हमारे साथ आप भी कहां तक हमें जाना है कैसे कैसे रास्तों से बुजरना है आप यह नहीं की देख सकते हैं तो यहां पे एक मकान सा दिखाई दे रहा है इसके अंदर हम बुज जाते हैं यहां पे कुछ नजर नहीं आ रहा है अंदेरा सा है नजर तो आ रहा है लेकिन कोई नहीं है मेरा मतलब कोई नजर नहीं आ रहा है तो बाहर निकल आये हम उस साइट देखते हैं तो चलिए चल दी हाँ तो यहाँ पर आप देख पा हुरहोंगी कोई बंदा कोई व्यक्ती नहीं दिखाई दे रहा है को फाली कैसि का मकान हो यह लगता है चिडिया थी एक चुकी वहाँ उपर साइड में थी यनि की दिवार के अंदर गुसी हुई तो वो उड़ी तो मुझे थोड़ा सा डर सा लगा लेकिन देखते हैं आगे क्या होता है हमार सत तो कोई डरने वारी उतनी खास बात नहीं है कबराना नहीं है तो आगे गा देखते हैं किस्सा क्या होता है मैं बाहर निकल चुका हूँ तो अभी थोड़ा यनि के अंदेरा भी है तो थोड़ा डर भी लगता है लेकिन मैं आया कहां पर हूँ तो कोई ये मकान सा था यहां पर बना हुआ जो कि अभी complete भी नहीं हुआ है तो इसके मैं एक कमरे में गया वहां पर कुछ खास नहीं था लेकिन यहां पर वो चिडिया थी तो क्यों थी तो वो तो वो चिडिया ही जाने तो उड़ गई अचानक से कहां गई उसका कोई याता पता नहीं है तो वो पहाड़ आप देख सकते हैं वहां मुझे जाना नहीं आज नेक्स टाइजम जाएंगे तो चली फिर आगे थोड़ा और कहीं जाते हैं तो अभी सोच रहा हूं मैं वहां जाओं कहां चलो वहां जाते हैं देख लेते हैं क्या है वहां पर थोड़ी ठंड सी भी है और मुझे यानि वाग कर जाना बढ़ रहा है तो मैं यहां पर आ चुका हूँ और वह आप देख रहे होंगे उपर जहां पर चीडिया थी और उड़ गई वहां से चीडिया तो ओड़ गई लेकिन अब मैं कहां उड अब इनकी टाइम की बात करें तो अभी काफी टाइम भी हो चुका है तो अब नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं तो बन रहे हैं हमरसत इसी तरीके के कुछ आपको अडवेंजर्स कराएंगे हम जो कि शाम के सवाच्छे बजए तो देखते हैं आगे क्या होता है नेक्स्ट पहुंचा कहा हूं तो अभी थोड़ा अंदे रहा है आप देख पारे होंगे तो चली चली फिर बस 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 काफी यहां अंदर नहीं जाना है बस बस चली वापस वापिस बाई धन्यवाद चली फिर नमस्ते